ये गाड़ी है बॉलिवुड के जाने माने एक्टर पंकच त्रिपाठी के रिष्टेदार की इस गाड़ी में पंकच की लाडली बहन और बहनोई सफर कर रहे थे ये लोग स्वेफ्ट कार में सवार होकर गोपाल गंच से कोलकाता के लिए निकले थे लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ जिससे ये गाड़ी हाथ से की शिकार हो गए समय तो पहर के 3 बच कर 45 मिनट अभी CCTV वीडियो को देखे CCTV वीडियो में लगभग 10 सेकेंड बीता ही था कि तभी 3 स्पीड में आ रही सफेद रंकी स्विफ्ट कार सडक के डिवाइडर से जाठक राई आपको बता दे कि ये वही गाड़ी है जिसमें पंकच के रिष्टेदार सवार थे कोई कुछ समझ पाता इसके पहले ही गाड़ी डिवाइडर पर रुख गई गाड़ी और डिवाइडर दोनों की हालत देख महां की लोग फॉरण भागे और गाड़ी में मौजूद लोगों को निकालने में जुट गए थे जिसके बार गाड़ी में सवाल लोगों को फॉरन अस्पताल के लिए रवाना कर दिया गनीमत ये रही कि चंद सेकेंड पहले उस रोड पर दो पाइक सवार रोड क्रॉस किये थे वरना ये हाथ सा और भी दर्दनाख साबित होता सब्सक्राइब करें ये वाइफ अस्माली दोनों आदमेट है ये मुन्ना तिवारी है और एक शरिता तिवारी उनकी वाइफ है हम लोग परम दुर्शन पर आजी परदूश्क से जनकारी मिला है यह हमको बताया हम से फोन आया हम लोगां से फोन आया है तो हम बोड़ों काड़ों में है यह प्रंकर्श तिर पाठी के साला हुए और यह बहान ने आप यह देखिए बहुत जल्दी हम नहीं बोल सकते बिना टॉक्टिंग से मेलें हम लोग पूप अब यह इनके पाइना हुए मारा मामा लगते हैं दरसल धनबाद के जीटी रोड अस्थित निर्चा में सडक दुरघटना हुए जिसमें पंकच की बहन और बहनोई गंभीर रूप से घायल हो गया घायल इस्थिती में ही उन्हें धनबाद के हॉस्पिटल में भरती कराया गया जहां उनकी हालत नाजुख बताई जा रही थी जानकारी के मुताबिक पंकच के बहनोई मुन्ना तिवारी खुद कार चला रहे थे और उनकी पत्नी सरीता भी उसकार में बैठी हुई थी हालांकि दुरघटा कैसे हुई इसके बारे में जान जारी है इस हाथसे में पंकच के बहनोई मुन्ना तिवारी की मौत हो गई है जबकि उनकी पत्नी गंभीर रूप से घायल है और उनका अस्पिताल में इलाज जारी है ब्यूरो रिपोर्ट क्राइंग तब ब्यूरो ब्यूरो रिजये खिर ब्यूरो रिजये प्रिया अस्पिताल में जारी है